नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मनोज कुमार है, gaurav computer gyan में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो उनके लिए है जो एक यूट्यूबर है, जो एक बिगनर है या एक फोटोग्राफर है। दोस्तों आज हम बात करेंगे iso के बारे में दोस्तों, कि iso है क्या चीज़। दोस्तों iso हमारे फोटो में क्या डिसाइड करती है। दोस्तों iso हमारे फोटो में क्या प्रभाव देता है। दोस्तों iso हम कम रखेंगे तो क्या होगा, ज़्यादा रखेंगे तो क्या होगा। दोस्तों तो iso क्या है इसके विषय में आज हम लोग बात करेंगे। दोस्तों आप एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ, आप एक फ़ोटो खींचने जा रहे हैं जो एक रात के टाइम है। दोस्तों वहाँ पर देख लिए कि लाइट आपको पर्याप्त नहीं मिल रही है, तो आप क्या किए, aperture का मुँह थोड़ा ज़्यादा खोल दिए, जितना आपसे हो सके खोल दिए। उसके बाद shutter speed भी थोड़ा ज़्यादा कर लिए, थोड़ा सा कम कर लिए, shutter speed भी कम कर लिए कि थोड़ा सा कैमरा में ज़्यादा लाइट पड़े। फिर भी आपको लाइट उतना नहीं मिल पा रही है तो iso आपको बढ़ाना पड़ेगा, यानी कि 100 से 200 कर लीजिए। 200 आपका नहीं हो रहा तो 300 कर लीजिए। अगर 300 भी लाइट नहीं हो रहा तो 400, यानी 400 के पार आप रखते हैं iso तो नाइट में ज़्यादा वो काम करता है। दोस्तों एग्जाम्पल मैं फिर ले रहा हूँ कि एक आप डे में फ़ोटो खींच रहे हैं, ठीक ना, आप aperture का मुँह कम खोल दिए, shutter speed भी आप ज़्यादा कर लिए, ठीक ना, अब iso आप 400 पर खींच दिए तो और ज़्यादा लाइट आपको आ जाएगा। तो डे में iso कम करना पड़ता है, यानी कि 100-200 पर ही खींचना पड़ता है, ठीक ना। और रात में iso जहाँ लाइट नहीं मिल रही है तो 400 से पार खींचिए तो आपको ज़्यादा अच्छा आएगा। लेकिन ये भी ध्यान रखिए कि iso अगर आप ज़्यादा रखते हैं तो आपको फोटो में नॉइस ग्रेन आने लगेगा जो आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो iso कम से कम रखने की कोशिश कीजिए दोस्तों। हो सके तो रात में खींच रहे हैं तो लाइट बढ़ा लीजिए, हो सके तो रात में खींच रहे हैं तो कुछ लाइट बढ़ा लीजिए तो ज़्यादा आपको अच्छा। iso कम से कम रखिए। अगर कोई भी विकल्प नहीं मिल रही है तो iso आपको बढ़ाना पड़ेगा। यानी कि मेरा shutter speed भी हम अपने काम भर कर लिए, aperture भी काम भी कर लिए, फिर भी नहीं मिल रहा है, तब iso आपको बढ़ा लेना पड़ेगा दोस्तों। तो आप ये देखिए, यहाँ पर ऊपर में मैं iso का मैं चार्ट लगा दिया हूँ। iso इस तरह से बढ़ते हुए इस तरह से आप जाते हैं। इस चार्ट को देखिए, जैसे iso ज़्यादा होते जाएगा आपको लाइट ज़्यादा मिलते जाएगा, जैसे iso कम होते हुए जाएगा तो लाइट आपको कम मिले। तो iso आप कम से कम रखिएगा तो आपका कलर भी अच्छा आएगा दोस्तों। तो आप ये डिसाइड कर लीजिए कि अगर आप रात के टाइम है तो 400 से ऊपर रख लीजिए iso, आपको नहीं हो पा रहा है तो, और डे के टाइम है तो 100 के ही पास रखिए दोस्तों, तो आपको अच्छा फोटो मिलेगा और अच्छा कलर भी आएगा दोस्तों।